हेलो दोस्तों, नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो के अंदर। आज हम बात करेंगे, सबसे पहले बात करेंगे एलपीएन टोकन की जो स्टेकिंग है क्या वो बंद हो चुकी है या नहीं। दूसरे टॉपिक के ऊपर बात करेंगे क्या सभी को Endorsement करना कंपलसरी है या फिर नहीं। तो आप वीडियो को एंड तक वॉच करना ताकि आपको भी पता लग सके कि आखिरकार आगे चल के होने क्या वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस नई वीडियो को। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्या हम सभी को अपना जो अकाउंट है वो Endorsement करना पड़ेगा या फिर नहीं। तो 20-25 दिन पहले आपको पता है कि प्रोजेक्ट की एक जूम मीटिंग हुई थी। उस जूम मीटिंग की जो रिकॉर्डिंग है मैंने अपने चैनल के ऊपर आपको शेयर भी की थी। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक है आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, आप जाके उस वीडियो को देख सकते हो। उस जूम मीटिंग के अंदर जो प्रोजेक्ट है उसकी जो मैनेजमेंट थी उन्होंने आकर बोला था अगर गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट अगर क्रिप्टो के ऊपर कुछ रेगुलेशन लेके आती है जिसकी वजह से जो हमारा इन्वेस्टर्स हैं उनका जो फंड है उसको सिक्योर करना पड़ा अगर प्रोजेक्ट को, तो प्रोजेक्ट सभी के जो अकाउंट्स है Lpnt के अंदर जो स्टेकिंग की हुई है हम सब ने उसको एनएफटी के अंदर कन्वर्ट कर देगा। लेकिन अभी पिछले कुछ टाइम से लगातार टेलीग्राम के ऊपर मैसेज आते हैं मेरे पास भी, तो वो बताते हैं कि हमारी टीम के जो कोर मेंबर्स हैं, कम्युनिटी मेंबर्स हैं, तो वो ये बातें बोल रहे हैं अगर आपने खुद से ही अगर एनएफटी में कन्वर्ट नहीं की अपने Lpnt के अकाउंट्स तो प्रोजेक्ट जनवरी के अंदर खुद से ही सभी के अकाउंट्स को एनएफटी के अंदर कन्वर्ट कर देगा। अब यहाँ पर दो अलग-अलग स्टेटमेंट निकल के आ रही है। प्रोजेक्ट की तरफ से स्टेटमेंट ये निकल कर आ रही है जूम मीटिंग के अंदर जो बातें हुई थी कि अगर गवर्नमेंट का कोई स्ट्रिक्ट रूल आता है या फिर रेगुलेशंस आते हैं जिसकी वजह से हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं उनका फंड अगर इनसिक्योर होता है तो उसको सिक्योर करने के लिए सभी के अकाउंट्स को एनएफटी के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। लेकिन अभी जो बातें शेयर की जा रही है हमारे जो कुछ अच्छे सब्सक्राइबर जो लगातार फॉलो करते हैं हमारी वीडियोस को, तो उन्होंने हमें बताया कि जो कम्युनिटी मेंबर्स हैं, कोर मेंबर्स हैं, तो वो ये बोल रहे हैं कि अगर आपने खुद से ही एनएफटी में कन्वर्ट नहीं किए अपने अकाउंट्स तो प्रोजेक्ट खुद से ही उनके अकाउंट्स को एनएफटी के अंदर कन्वर्ट कर देगा जनवरी के अंदर। और आप सभी को पता है कि मैंने अपने Telegram channel के ऊपर एक मैसेज भी शेयर किया था कुछ दिन पहले, 26 तारीख से लेके 30 तारीख के बीच में अगर कोई Endorsement करता है तो उसका जो इंसेंटिव होगा वो भी प्रोजेक्ट की तरफ से दिया जाएगा सभी को, जिसकी जो रैंक है उस हिसाब से उसको जो इंसेंटिव है प्रोजेक्ट की तरफ से मिलेगा, यानी कमीशन मिलेगा उनको। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने आपको दो अलग-अलग स्टेटमेंट बताई। एक तो मैंने प्रोजेक्ट की जो ऑफिशियल जूम मीटिंग हुई थी उसके अंदर क्या स्टेटमेंट दी थी उसके ऊपर बात की, और दूसरी चीज मैंने आपको बताई कि जो भी आपके community members, core team members या फिर आपके सीनियर जो बातें आपको बोल रहे हैं, या तो आप उनकी बात को मान लीजिए या फिर जो प्रोजेक्ट बोल रहा है या फिर आप उनकी बात को मान सकते हो। लेकिन इन्वेस्टमेंट आपकी है तो डिसीजन भी आपका होना चाहिए कि आखिरकार आप एनएफटी के अंदर कन्वर्ट कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो। आप बातचीत करके आप कन्वर्ट कर सकते हो, वो डिसीजन सिर्फ आपका होगा।
लेकिन अगर बात की जाए तो जो Lpnt की जो स्टेकिंग थी, जो एनएफटी के अंदर कन्वर्ट हो चुकी है, तकरीबन 70 टू 80 परसेंट जो होल्डर्स हैं जिन्होंने Lpnt के अंदर स्टेकिंग की थी वो एनएफटी के अंदर कन्वर्ट हो चुकी है। अभी जो 20 टू 25 परसेंट जो भी पेंडिंग है, जो जिनकी Endorsement होना बाकी है, तो हो सकता है आपको आने वाले चार से पाँच दिनों के अंदर अंदर वो भी एनएफटी के अंदर कन्वर्ट हो जाए। अगर नहीं हुई फिर भी अगर बच जाती है तो मेरे हिसाब से मैक्सिमम फरवरी से पहले पहले जितने भी Lpnt होल्डर्स हैं वो एनएफटी के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। या तो प्रोजेक्ट कर देगा खुद से, या फिर आप अपने जो सीनियर लीडर हैं, कोर टीम मेंबर्स हैं, उनकी बातों में आके आप उसको कन्वर्ट कर लोगे। लेकिन मेरे हिसाब से ये मानना है कि आने वाले दो महीने से पहले पहले सभी के जो अकाउंट्स हैं वो एनएफटी के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। अब आपका क्या मानना है इसके ऊपर आप कमेंट करके बता सकते हो, इसके ऊपर आपका क्या ओपिनियन है वो भी आप शेयर कर सकते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अब हम बात करते हैं यहाँ पर दूसरे टॉपिक के ऊपर। तो फाइनली अभी हम बात करते हैं यहाँ पर आपका जो सबसे बड़ा सवाल था, क्या LPN टोकन की जो स्टेकिंग है वो बंद हो चुकी है या फिर बंद होने वाली है। तो मैंने अपना जो Lpnt का अकाउंट है उसको लॉगिन किया ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि जैसे ही आप Lpnt टू स्टेक पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर देखिए सिर्फ अभी एनएफटी मार्केट का ही ऑप्शन अवेलेबल है। यानी 20 तारीख से पहले पहले जब भी आपने स्टेकिंग की थी Lpnt के अंदर तो आपको जो डैशबोर्ड है वो Lpnt का आपकी स्क्रीन के ऊपर शो करता था। लेकिन 20 तारीख के बाद अभी जो ऑप्शन आ रहा है वो सिर्फ एनएफटी मार्केट का ही आ रहा है और 20 तारीख से ही जो Lpnt की स्टेकिंग है वो बंद है, आप बोल सकते हो, या तो अपडेशन हो रही है वॉलेट के अंदर ये भी आप बोल सकते हो, या फिर परमानेंटली अभी Lpnt की जो स्टेकिंग है वो बंद होने वाली है। अभी तक ऐसा कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट या फिर ऑफिशियल मैसेज आप बोल सकते हो प्रोजेक्ट की तरफ से अभी नहीं आया किसी भी ग्रुप के अंदर या फिर वेबसाइट के ऊपर कि प्रोजेक्ट जो है Lpnt की स्टेकिंग को परमानेंटली यहाँ पर बंद करने वाला है। मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप के अंदर दो दिन पहले एक पोल रखा था, उस पोल के अंदर मैंने ये बोला था कि अगर प्रोजेक्ट अगर Endorsement कंपलसरी कर देता है सभी की कि सभी को अपने Lpnt के अकाउंट है एनएफटी के अंदर कन्वर्ट करने होंगे, तो ये डिसीजन कितना सही है और कितना गलत है। तो उसमें से आप सभी ने बहुत अच्छा यहाँ पे अपना सहयोग दिया और अगर बात की जाए तो 58% एसोसिएट ऐसे हैं जिन्होंने अपना जो डिसीजन है वो येस में दिया है कि अगर प्रोजेक्ट अगर कंपलसरी करता है तो ये डिसीजन प्रोजेक्ट का बिल्कुल सही है। और इसमें से 42% ऐसे एसोसिएट है जिन्होंने इस डिसीजन को गलत बताया कि अगर प्रोजेक्ट कंपलसरी करता है सभी की Endorsement को तो ये डिसीजन प्रोजेक्ट की तरफ से गलत लिया गया है। तो आप सोच सकते हो कि ये पोल भी आप सभी के लिए रखा गया था और आप सभी ने इस पोल में पूरा अपना सहयोग दिखाया और आपने वोट की। तो अब देखिए जो मैक्सिमम लोग हैं वो सिर्फ यही दिखाना चाहता है कि हम एनएफटी के अंदर कन्वर्ट हो चुके हैं, तो आप भी एनएफटी के अंदर कन्वर्ट हो जाइए। अब आप सभी के क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस डिसीजन को लेने के बाद कि अगर प्रोजेक्ट कंपलसरी करता है तो आपके क्या ओपिनियन है? अगर आपके सीनियर, आपके कोर मेंबर्स आपको बोल रहे हैं कि आप एनएफटी में कन्वर्ट कर लीजिए, उसको लेकर आपका क्या कहना है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो।
अगर फ्यूचर में अगर Lpnt की स्टेकिंग बंद हो जाती है और प्रोजेक्ट की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट भी आ जाती है, तो इसके ऊपर भी आपके जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो आखिरकार क्या है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना कि इस वीडियो को देखने के बाद आपकी आखिरकार राय क्या है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और एक नई वीडियो के साथ।